हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं लाल मिर्च का अचार बनाऊंगी और इसे मैं बिना तेल के बनाऊंगी। एक भी बूंद इसमें हम तेल नहीं डालेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा swadisht भी बनेगा और लॉन्ग लास्टिंग भी होगा। जब तक भी ये अचार है आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। एक साल दो साल तक भी ये अचार ख़राब नहीं होता है। इसको मैं कुछ ख़ास टिप्स और ट्रिक्स के साथ बनाऊंगी। क्या इसमें डालना है, क्या नहीं डालना है और किस तरह से इसको स्टोर करके रखना है, ये सारी बातें आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी। आप वीडियो को फुल वॉच करिएगा। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले लाल मिर्च हैं उनको धो लिया है, धो के सुखा लिया था। उसके बाद हमने इसके डंडियाँ काट ली हैं और इसके बीच में चीरा लगा दिया है। तो ये एक साफ़ सुथरी सूखी हुई लाल मिर्चें हैं, कोई भी दागी हमने नहीं रखनी है, तो इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद हम लोग ने इसके जो मसाला है उसके बारे में मैं आपको तीन बातें बताऊंगी। या तो आप मसाला जो पिसा पिसाया मार्केट में मिलता है अचार मसाला पाउडर वो ले लें, क्योंकि उसको लाने के बाद भी हमने इसमें कुछ और ऐड करना है जिसकी वजह से ये अचार हमारा ख़राब नहीं होगा। तो और दूसरा है कि जिस तरह से भी आप अचार मसाला बनाते हो, इस तरह का सूखा मसाला वो आप बना लो घर में, या फिर आप मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप अचार मसाला पाउडर किस तरह से बनाते हैं, मैंने ये किस तरह से बनाया है ये आपको वहाँ पर मिल जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ से ले लीजिएगा, देख लीजिएगा वहाँ पर। और उसके अलावा इस अचार मसाला में मैं और भी चीज़ें ऐड करूँगी जिसकी, जिससे कि ये अचार मसाला हमारे लिए हेल्दी भी रहेगा और ये ख़राब भी नहीं होगा। मैं आपको बता दूं, इसमें आप जो है नॉर्मल नमक के बदले सेंधा नमक डालें और काला नमक डालें। उसके अलावा नमक के बाद मैं इसमें डाल दे रही हूँ ये सिरका है, गन्ने का सिरका है ये। आप चाहें तो कोई सा भी सिरका डाल सकते हो, जो वाइट वाला विनेगर आता है वो डाल सकते हो, या फिर एप्पल साइडर आता है वो डाल सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हो, या फिर आप यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हो। इन तीन चार चीज़ में से आप जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जो भी आप डालना चाहो वो आप इसमें डाल के अच्छे से इसको मिला दें। इस तरह से हमने इसको बहुत गीला नहीं करना है, सूखा सूखा ही रखना है। अभी आगे आप मैं को मैं वीडियो में दिखाऊंगी मैंने किस तरह से कितना इसको रखना है, भुरभुरा ही रखना है मैंने, क्योंकि जब हम इसको अचार में आम सॉरी जो मिर्चें हैं उसके अंदर डालेंगे तो मिर्च में से जो है पानी हल्का सा रिलीज होगा, क्योंकि इसमें नमक है, तो ये थोड़ा सा गीला हो जाएगा। इसलिए देखिए इस तरह का आपने बनाना है, भुरभुरा है, बहुत गीला नहीं है। तो इस तरह का आप अचार मसाला ऐसे सिरका या नींबू जो भी आपके पास है वो डाल के इस तरह का आप बना के रख लें और उसके बाद फिर आगे जो है इसको आप भरें। और मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ कि जब यदि आप बिना तेल के मिर्च का अचार बना रहे हो तो उसमें आप नमक थोड़ा कम डालें और मिर्च भी थोड़ा कम डालें, क्योंकि जब हम तेल डालते हैं तो मिर्च और नमक तेज़ भी होती है, तो तेल डालने से वो थोड़ा सा कम लगती है, और यदि हम तेल नहीं डालते हैं तो वो ज़्यादा तीखा लगता है और ज़्यादा नमकीन लगता है। इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें। तो अब हमने करना है ये कि मिर्च को किस तरह से काटनी है। आ, मिर्च देखिए थोड़ा सा छोड़ के मैंने काटा है, थोड़ा इधर भी।